तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। मैं हूं संतोष कुमार और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Gyantechnical। तो दोस्तों आज का वीडियो का टॉपिक है कि ये micromax canvas tab p480 का मॉडल है दोस्तों, और इसका प्रॉब्लम है दोस्तों कि ये चार्ज नहीं ले रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को चेक करके दिखाने जा रहा हूँ कि ये प्रॉब्लम किस टाइप का क्रिएट कर रहा है। ये चार्जिंग इसमें कोई सिंबल नहीं दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को चार्ज लगा के उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि ये चार्ज नहीं ले रहा है और चार्जर में भी शो नहीं कर रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ चार्ज बिल्कुल ही नहीं ले रहा है। और आप लोगों को मैं चार्जर में दिखाने जा रहा हूँ कि चार्जर में भी जीरो जीरो एम्पियर ले रहा है। तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें भी जीरो जीरो एम्पियर ले रहा है। तो ये चार्ज चार्जिंग जैक ही ख़राब है दोस्तों। तो इसका जैक चेंज करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों इसे खोलेंगे, उसके बाद इसको देखेंगे कि प्रॉब्लम किस टाइप से है। तो दोस्तों इसका चार्जिंग जैक चेंज करेंगे और इसका प्रॉब्लम ठीक करेंगे। तो दोस्तों स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर कीजिए और साथ ही बेल आइकन प्रेस कीजिए, क्योंकि मैं इस चैनल पर नए नए टॉपिक पर वीडियो लाता रहता हूं। तो सबसे पहले दोस्तों इसे खोल लेंगे, उसके बाद इसका प्रॉब्लम देखेंगे दोस्तों। तो ये खोलना बहुत ही आसान है दोस्तों। तो इसका मैंने देख सकते हैं ये बैक पैनल डायरेक्ट खुलता है पीछे के साइड में। तो सबसे पहले चारों तरफ से देख लेते हैं कि ये खुलने का रास्ता किस टाइप से है। तो ये ट्वीजर से भी खुल जाएगा दोस्तों, हाथ से भी खुल जाएगा, तो कैसे भी तरह खोल सकते हैं। और ध्यान से खोलना है दोस्तों, क्योंकि इसमें डिस्प्ले आगे की तरफ है, तो खोलने की वजह से डिस्प्ले टूटने का भी डर है, तो थोड़ा ध्यान बरतना चाहिए दोस्तों। बाद बाकी चार्जिंग जैक चेंज करने के लिए तो बहुत ही आसान है दोस्तों। तो सबसे पहले इसे खोल लेंगे, तो खोल लेते हैं दोस्तों, उसके बाद इसका प्रॉब्लम देखेंगे। तो दोस्तों इसमें पेच लगा हुआ है, तो पेच को मैं निकाल चुका हूँ, देख सकते हैं। उसके बाद इसे खोलेंगे और वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए पेच को मैं निकालने के चलते मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर चुका हूँ। तो ये देख सकते हैं बहुत ही आसानी से ये डायरेक्ट बैक पैनल खुल जाएगा। उसके बाद मदरबोर्ड बाहर आ जाएगा। तो हल्के हाथों में खोलेंगे क्योंकि डिस्प्ले आगे है, तो डिस्प्ले में कहीं प्रॉब्लम ना आ जाए, इसलिए हल्के हाथों में हल्का जोर डालेंगे, नहीं तो डिस्प्ले टूट सकता है। तो सबसे पहले इसे धीरे-धीरे हल्के हाथों में देख सकते हैं ये आगे की तरफ जाएंगे, धीरे-धीरे खोलेंगे।
तो देख सकते हैं हल्का मेहनत इसमें खोलने में लग रहा है, क्योंकि इसका बैक पैनल बहुत ही मजबूती तरीक़ा से बैठाया हुआ रहता है। अब ये धीरे-धीरे बैक पैनल इसका बाहर आ रहा है। तो सबसे पहले इसे देख लेते हैं कहीं पैच तो नहीं लगा हुआ है, उसके अनुसार हल्के हाथों में ही खोलेंगे और आगे का डिस्प्ले को बचा लेंगे, क्योंकि ये फूटने नहीं देना है। तो सबसे पहले दोस्तों देख सकते हैं ये कॉर्नर का साइड है, तो कॉर्नर का साइड में थोड़ा ध्यान से खोलना पड़ता है। तो सबसे पहले दोस्तों इसे फटाफट खोल लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ ये कोना का साइड भी बाहर आ चुका है। उसके बाद आगे की तरफ देखेंगे, आगे के भी खोलेंगे तो देख सकते हैं ये खुल चुका है। अब दोस्तों इसका मदरबोर्ड बाहर करेंगे। तो दोस्तों इसमें जितना भी कुछ लगा हुआ है सब इसमें फ्लेक्स सिस्टम लगा हुआ है, देख सकते हैं सभी में फ्लेक्स लगा हुआ है, जैसे कि कैमरा हो गया, पावर बटन हो गया, ये सभी में फ्लेक्स सिस्टम है। सबको बाहर करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक एक करके सभी फ्लेक्स को बाहर कर देंगे। तो यहाँ टेप से चिपकाया हुआ है कैमरा, तो इसे, इसे भी बाहर निकाल देंगे। तो दोस्तों इसका फ्लेक्स का कनेक्टर को निकाल लेंगे। उसके बाद इसे कैमरा ये बाहर आ चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ एक पेच लगा हुआ है, तो ये पेच को भी बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद और एक पेच लगा हुआ है, तो ये पेच को भी बाहर निकाल लेंगे, क्योंकि दोस्तों पेच निकलेगा तो ही तो मदरबोर्ड आएगा बाहर। उसके बाद इसमें देख सकते हैं और एक पेच कहीं तो लगा हुआ नहीं है, ढूंढ लेते हैं, नहीं तो क्या होगा कि मदरबोर्ड बाहर आने में दिक्कत होगा। सबसे पहले कैमरा को भी बाहर निकाल लेते हैं, क्योंकि कैमरा डिस्टर्ब ना करे। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ भी एक लगा हुआ है, तो सभी को फ्लेक्स को एक एक करके मैं निकाल दे रहा हूँ। तो देख सकते हैं ये नेटवर्क वायर है। उसके बाद इधर बैटरी का कनेक्टर है दोस्तों, तो इसे भी निकाल देंगे। तो ये पीसीबी का फ्लेक्स है, तो इसे भी निकाल लेते हैं। उसके बाद बैटरी का कनेक्टर को भी निकाल देंगे। तो इधर वॉल्यूम बटन का है, तो वॉल्यूम बटन का भी निकाल लेते हैं। और इधर बैटरी कनेक्टर को डायरेक्ट ऊपर करेंगे तो ये खुल जाएगा। तो सबसे पहले इसे अच्छा से ऊपर के साइड प्रेस करेंगे तो ये नि-, निकल जाएगा बाहर। तो देख सकते हैं ये भी बैटरी कनेक्टर बाहर आ चुका है। अब दोस्तों इसे मदरबोर्ड को ओपन करेंगे, खोल लेंगे। मदरबोर्ड बाहर आने के लिए अब रेडी हो चुका है। तो देख सकते हैं इसे मैंने निकाल चुका हूँ। उसके बाद दोस्तों क्या करेंगे कि देख सकते हैं इसका पिन पहले से ये ऑलरेडी कवर चुका है, बाहर आ चुका है। और इसमें देख सकते हैं चार प्रिंट इसमें नहीं है, वीबस का प्रिंट नहीं है। उसके बाद इधर तो क्या करेंगे दोस्तों, इसका प्लस पॉइंट को जंपर करेंगे। तो सबसे पहले कैमरे को मैं जूम कर लेता हूँ ताकि मैं आप लोगों को ठीक से दिखा सकूँ कि इसका प्रिंट ओके है या बाहर आ चुका है। तो सबसे पहले ठीक से मैं फिटिंग कर लेता हूँ कि आप लोगों को मैं ठीक से दिखा सकूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ प्रिंट यहाँ पहले से ऑलरेडी जंपर किया हुआ था वीबस का लाइन को, और यहाँ तीन प्रिंट नहीं है। तो वीबस का लाइन को जंपर करने से ये चार्ज हंड्रेड परसेंट लेगा दोस्तों, क्योंकि इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जियो का फ़ोन रहता है उसमें सभी को जंपर करना पड़ता है, ये इसमें जंपर नहीं करना पड़ेगा, प्लस और माइनस से काम हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि ये चार्ज का ही प्रॉब्लम था तो चार्ज प्रॉब्लम ठीक करेंगे। तो सबसे पहले प्रेस करके देख लेते हैं कहीं कनेक्टर बचा हुआ है, प्रिंट बचा हुआ है या नहीं। तो ये प्रिंट नहीं बचा हुआ है। और दोस्तों ये पहले जो पिन लगा हुआ था ये मजबूती टाइप से नहीं लगा हुआ था, तो इसे मजबूत टाइप से लगाएंगे, फिनिशिंग अच्छा से करेंगे, क्योंकि ये बार-बार प्रॉब्लम ना करें। क्योंकि दोस्तों बार-बार प्रॉब्लम करने से क्या होता है, कस्टमर घूमता है, जिसके वजह से कस्टमर भी ख़राब होता है। तो वैसा नहीं करेंगे। तो सबसे पहले इसका जड़ मजबूत कर लेंगे, इसका लेग को मजबूत से बैठाएंगे कि ताकि ये चार्ज लगाने में ये प्रॉब्लम फिर से ना करे। तो यहाँ जो लेग है दोस्तों, लेग का बीच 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 में जो यहाँ रांगा लगा हुआ है तो फ्रेश से रांगा लगा देंगे, क्योंकि इसमें पहले रांगा नहीं लगा हुआ था। तो पहले लगता है कि सोल्डरिंग आयरन से ही काम हुआ था, जिसके कारण ये पिन बाहर हो चुका है। तो इसका ब्लोअर से वर्क करेंगे, क्योंकि ब्लोअर से वर्क करने से ये मजबूती तरीक़ा से बैठ जाएगा। तो देख सकते हैं इसका सोल्डरिंग बिल्कुल यहाँ पूरा अच्छा से रांगा भर देंगे, क्योंकि ये मजबूती से बैठा के रखेगा पिन को। तो यहाँ क्लियर हो चुका है दोस्तों। तो सबसे पहले इसे क्या करेंगे कि पीछे के साइड देख लेंगे, क्योंकि दोस्तों इसका ब्लोअर करने का जगह है या नहीं, नहीं तो अगल-बगल का कंपोनेंट भी ब्लोअर के कारण से प्रॉब्लम हो सकता है, इसीलिए इसमें नहीं है। तो अच्छा से मैं पीसीबी को सबसे पहले बैठा लेता हूँ, उसके बाद इसे फिनिशिंग करेंगे। तो अभी के लिए मदरबोर्ड को साइड में रख देते हैं, उसके बाद इसका चार्जिंग जैक को लाएंगे। तो देख सकते हैं ये रहा चार्जिंग जैक, और इसमें क्या करेंगे कि पीपीडी पेस्ट लगा के उसके बाद इसे जो प्रिंट है सोल्डरिंग करके उसके बाद इसमें रांगा फिक्स करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों सोल्डरिंग कर लेते हैं इसका जो पांचों प्रिंट है। तो देख सकते हैं बिल्कुल फ्रेश तरीके से ये सोल्डरिंग हो चुका है, क्योंकि दोस्तों इसमें जंपर करेंगे, वीबस का लाइन को जंपर करेंगे, उसके बाद माइनस का पहले से ऑलरेडी उसमें प्रिंट है तो उसका जंपर नहीं करेंगे। तो देख सकते हैं वॉश कर लेते हैं पहले पेट्रोल से, क्योंकि पीपीडी पेस्ट नहीं रहने देंगे। तो ये बिल्कुल क्लीन तरीके से वॉश हो चुका है। अब इसे क्या करेंगे कि सबसे पहले जंपर कर लेंगे ये पीपीडी पेस्ट को। तो यहाँ बोर्ड को मैं नीचे रख लेता हूँ। उसके बाद तो दोस्तों इसका जो धूल पार्टिकल्स लगा हुआ है तो यहाँ क्लीन कर लेंगे ताकि ये फ्रेश से दिख सके। तो पेट्रोल की मदद से यहाँ क्लीन कर लेते हैं। तो देख सकते हैं ये बिल्कुल बढ़िया तरीक़ा से ये क्लीन हो चुका है। अब क्या करेंगे दोस्तों, चार्जिंग जैक है तो उसका जंपर पहले कर लेंगे, क्योंकि यहाँ प्रिंट बैठाएंगे तो बाद में जंपर वो नहीं टिकता है, इसलिए सबसे पहले जंपर कर लेंगे। तो ये रहा जंपर वायर, इसमें भी पीपीडी पेस्ट लगा लेंगे पहले, क्योंकि ये जंपर ठीक से कर सकेंगे इसमें। तो देख सकते हैं पीपीडी पेस्ट लगा के जंपर करने में ये जल्दी जंपर हो जाता है, क्योंकि स्पेशल जंपर के लिए बहुत ही मस्त रहता है दोस्तों। तो यहाँ सोल्ड कर लेंगे, उसके बाद जंपर को फिक्स करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ जंपर को ठीक से सोल्डरिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों ये जंपर हो चुका है, देख सकते हैं ये क्लियर हो चुका है। अब ये जैक को अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों इसे फिटिंग करेंगे जैक को। तो यहाँ देख सकते हैं यहाँ जो पीपीडी पेस्ट लगा हुआ है उसे और मजबूती से सोल्ड कर लेते हैं पहले, कि ताकि ये ठीक से यहाँ बैठ सके और बाद में प्रिंट नहीं उखड़े। तो फिर से मैं सोल्डिंग करके उसके बाद मजबूती से बैठा लेता हूँ। तो देख सकते हैं ये बैठ चुका है। जंपर वायर का फिनिशिंग बिल्कुल अच्छा तरीक़ा से इसमें सोल्डिंग हो चुका है। तो ये अब अप्लाई करने के लिए रेडी हो चुका है। तो कटिंग कर लेंगे दोस्तों, ज़्यादा लंबा वायर नहीं रखेंगे। तो सबसे पहले इसे कट कर लेते हैं। तो ब्लेड की मदद से इसे कटिंग कर लेंगे। तो दोस्तों ये कटिंग भी हो चुका है। अब दूसरा साइड भी सोल्डिंग कर लेते हैं कि ताकि इसमें जंपर करेंगे, तो इसलिए सबसे पहले इसे नेक्स्ट साइड सोल्डिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पहले से पीपीडी पेस्ट जो लगा हुआ था तो उसी से कर चुके हैं। उसके बाद ये इसे अप्लाई करेंगे दोस्तों। तो यहाँ सबसे पहले पेस्ट अप्लाई करेंगे, उसके बाद इसे पिन को बैठाएंगे। तो यहाँ पेस्ट अप्लाई करके उसके बाद इसे नीचे से ब्लोअर करेंगे दोस्तों।
नीचे से ब्लोअर करने से क्या होता है दोस्तों कि इसका जो जैक रहता है वो ख़राब नहीं होता है, डैमेज नहीं होता है और ठीक से ये वर्क भी करता है। तो तो दोस्तों यहाँ जैक को अच्छा से लेग को बराबर से बैठा लेंगे। उसके बाद दोस्तों नीचे से ब्लोअर करेंगे और हीटिंग टेम्परेचर अपना तरीका से रख सकते हैं, ब्लोअर के हिसाब से, वोल्टेज के हिसाब से। तो मैं अपना तरीका से यहाँ 400 का समथिंग रखा हूँ, क्योंकि क्विक आठ सौ सत्तावन डी डब्ल्यू प्लस का ब्लोअर है दोस्तों। तो देख सकते हैं इसका जो एयर गन है, हॉट गन है, बिल्कुल लाल हो चुका है। तो इससे कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों लाल होने से, क्योंकि ये नीचे से ब्लोअर करेंगे तो ये थोड़ा ठीक से बैठ जाता है और इसका वोल्टेज भी बहुत ही टेम्परेचर खींचता है दोस्तों। देख सकते हैं इसका लाइट भाग भुग कर रहा है इसका। तो सबसे पहले दोस्तों इसे क्या कर लेते हैं कि ये पिन को ठीक से बैठा लेते हैं, उसके बाद इसे जंपर करेंगे दोस्तों। तो कुछ टाइम लगेगा इसको बैठने में, तो इसे बैठने देंगे और ये अपने बैठ जाएगा। इसमें ज़ोर से प्रेस नहीं करेंगे क्योंकि हीट होने के साथ साथ ये ऑटोमेटिक ये पिन अंदर चल जाता है। तो हल्का टाइम देंगे दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ चार लेग्स बिल्कुल परफेक्ट तरीके से ये बैठ चुका है। अब इसे हल्का सूखने देंगे, ये, ये ठंडा होने देंगे क्योंकि ये हीट हो चुका है बहुत ही ज़्यादा, तो इसलिए इसे ठंडा होने तक वेट करेंगे। उसके बाद दोस्तों इसे जंपर करेंगे। तो ये वीवस का लाइन है, बिल्कुल आसान है, वहाँ प्रिंट दिख रहा है तो सामने का है, तो इसे जंपर लगा देंगे। तो सबसे पहले दोस्तों इसका जंपर लगा लेते हैं, उसके बाद जंपर को फिक्स भी करेंगे दोस्तों, क्योंकि ये जंपर कवर ना जाए, बाहर ना आ जाए। तो ये सोल्डिंग करके उसके बाद इसे चेक करेंगे कि ये चार्ज ले रहा है या नहीं ले रहा है। तो देख सकते हैं ये सोल्ड हो चुका है। अब इसका जंपर वायर को ठीक से बैठा लेंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ यूवी पेस्ट को यहाँ अप्लाई करेंगे, क्योंकि यूवी पेस्ट अप्लाई करेंगे उसके बाद यूवी लाइट यहाँ देंगे क्योंकि ये सूख सके और ठीक से मैं इसे मजबूती से बैठा सकूँ। तो दोस्तों इसमें अप्लाई हो चुका है, देख सकते हैं सभी में अप्लाई करते हैं। उसके बाद लाइट यहाँ देंगे, क्योंकि लाइट कुछ देर तक देंगे तो सूख जाएगा ये और मजबूती से ये प्रिंट बैठ जाएगा। तो इसका जंपर वायर का मजबूती के लिए इसे अप्लाई करेंगे दोस्तों, क्योंकि ये बार बार प्रॉब्लम क्रिएट ना करे। तो यहाँ देख सकते हैं सभी प्रिंट को मैं अप्लाई कर दे रहा हूँ, क्योंकि ये इसमें कोई तरह से बाद में डैमेज ना करे, प्रॉब्लम ना आए। तो ये अप्लाई हो चुका है दोस्तों। अब इसमें लाइट देंगे, लाइट से सुखाएंगे इसे। तो दोस्तों यूवी टेम्पर्ड ग्लास जो लगाते हैं वही लाइट का इस्तेमाल कर करेंगे, क्योंकि you, UV lens मेरा पास नहीं है। तो इससे भी काम बढ़िया हो जाता है दोस्तों, तो इसी का इस्तेमाल करते हैं। तो इसमें हल्का टाइम ज़्यादा लेता है दोस्तों, लेकिन इससे भी काम निकल जाता है। तो इसी का देख सकते हैं। तो इससे भी बिल्कुल फिनिशिंग अच्छा जाता है दोस्तों। तो क्या करेंगे कि कम से कम दस मिनट तक ऐसा ही छोड़ देंगे, तो जिससे ये यूवी पेस्ट ठीक से सूख सके। तो वीडियो को मैं फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ क्योंकि वीडियो लंबा ना हो जाए, इसलिए कुछ देर इसे देख लेते हैं कि ये ठीक से सूखा है या नहीं। तो इसे देख लेते हैं, उसके बाद इसे फिर से बैठा देंगे। तो देख सकते हैं बहुत ही टाइम इसमें दे चुके हैं, अब ये सूखा है या नहीं। तो सबसे पहले दोस्तों इसे चिमटा से चेक करेंगे कि ये सूखा है नहीं। देख सकते हैं मजबूती से ये सूख चुका है, तो बिल्कुल बढ़िया से ये फिनिशिंग हो चुका है दोस्तों। तो ये क्या रहता है कि यूवी पेस्ट से जंपर अच्छा तरीक़ा से ये ढक जाता है, इसीलिए इसका इस्तेमाल करना भी चाहिए। तो उसके बाद दोस्तों आप लोगों को मैं चेक करके दिखाने जा रहा हूँ कि ये किस टाइप का वर्किंग कर रहा है या नहीं। तो दोस्तों मदरबोर्ड को सबसे पहले फिटिंग कर लेंगे, उसके बाद इसे चेक करेंगे कि ये वर्क कर रहा है या नहीं। तो फटाफट मैं मदरबोर्ड को फिटिंग कर लेता हूँ क्योंकि इसमें बहुत ही फ्लेक्स वगैरह लगा हुआ है, जिससे वीडियो लंबा ना हो जाए, इसलिए मैं इसे सबसे पहले फटाफट फिटिंग कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये फिट हो चुका है। उसके बाद इसे चार्ज लगा के उसके बाद चेक करेंगे कि ये चार्ज ले रहा है या नहीं ले रहा है। तो सबसे पहले देख सकते हैं इसमें चार्जिंग शो करने लगा। उसके बाद दोस्तों इसका परसेंट देखेंगे कि कितना परसेंट दिख रहा है। तो ये तेरह परसेंट ऑलरेडी चार्ज है, तो ये हंड्रेड परसेंट ओके हो चुका है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो अगर आप लोगों को पसंद लगा होगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मैं नया नया वीडियो अपलोड करूं तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंचते रहे। तो फाइनली दोस्तों मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।